एपिसोट पांच सो चोधा करकशा से सामना अचानक रूप ने जिस तरह से व्यभार किया था वो किसी के समझ में नहीं आ रहा था और जब उसने छलावा से कहा कि उसने मना किया था उसके बीच में कोई ना है तब भी वो लोग नहीं सुने ये सुनकर तो और सब हैरान रह ग ये किस तरह की बात कर रही है रूप जी आप किस बारे में कहने की कोशिश कर रही है चलावा को अभी भी एक उमीद थी रूप गुस्से में लगबग गुराते हुए बोली जादा भूले बने की कोशिश मत करो मैंने हर बार कोशिश की तुमें रोकने की लेकिन तुम घू इसका मतलब हम लोग जिसे ढून रहे हैं, जिस करकशा के लिए हम लोग इतनी मेहनत कर रहे हैं, वो कोई और नहीं बल्कि तुम हो, रूप ने कहा, नहीं, मैं वो नहीं हूँ, इस पर विकी ने कहा, अच्छा, तो अब तुम बोलोगे कि तुम रूप बदलना भी नहीं जान जानती हो और तुम कैसे नहीं हो जरा बताओगी विकी की बात पर रूप ने विकी की तरफ घूर कर देखा और विकी तुरंत अनन्या के पीछे जाकर छुमके और बोला नहीं मैं तो बस ऐसे ही पूछ रहा था अगर तुम्हें नहीं बताना है तो मत बताओ अनन्या ने कहा क तुम लोग कर रहे हो तुम लोग मेरी बातों को समझ नहीं रहे हो और वो कर रहे हो जो तुम्हारा मन कर रहा है इसका अंजाम नहीं समझ रहे हो तुम लोग ऐसा नहीं है कि मैंने सिर्फ अपने मतलब के लिए तुम लोगों को रोकने की कोशिश की बलकि मैंने तुम लोगों के लिए भी अच्छा ही चाहा इसलिए मैंने छलावा से कहा कि इन सब मामलों से दूर रहे चलावा बिचारा बहुत दुखी हो गया था इन बातों से उसे ऐसा लग रहा था जैसे इसका जो प्यार था जो उसका ऐसास था रूप के लिए वो सब जूट था जो एक पल में ही बिखर गया रूप के इस अवदार को चलावा कहीं से भी स्विकार नहीं कर पा रहा था उसे अभी भी लग रहा था जैसे उसके साथ कोई मजाक हो रहा हो या रूप बोलेगी कि वो मजाक कर रही थी जैसा कि वो हमेशा अपने मजाकिया निचर से करती है चलावा की आँखी भीगी हुई थी और वो एक टक रूप की तरफ देख रहा था लेकिन रूप तो जैसे इस वक्त चलावा की किसी भी एहसास हुआ तो समझना ही नहीं चाहती थी या इस वक्त समझना जरूरी नहीं समझती थी जिस रूप को छलावा इतना पसंद करता था उसकी मासूमियत उसकी चंचलता वो सब एक पल में ही इतने डरामनी रूप में सामने आ गई थी अनन्या ने छलावा की तरफ देखा और वो उसके नजदीक गई और उसके कंधे पर हाथ रखती हुई बोली हम जिस दुन्या से आते हैं चलावा वहां पर इस तरह की चीजें होने कोई बड़ी बात नहीं है ये एहसास ये भावनाए कब कैसा रूप ले ले कोई नहीं जानता इस वक्त तुमारे कमजोर पढ़ने से काम नहीं चलेगा अपने आपको मजबूत कर और ये जो कोई भी है ये जो भी चाहती है जिसके लिए उसने तेरी भावनाओं के साथ खिलवार किया है उसका इसाब तो हम ले कर रहेंगे तब ही दुरूफ की आवाज आई लेकिन उससे पहले मैं ये जानना चाहता हूँ कि ये जिस लड़की का रूप लेकर आई है वो लड़की आखिर है कहां कई उसने उस लड़की के साथ कुछ गलत तो नहीं किया है बताओ क्या तुमने उस लड़की को मार दिया अचानक दुरूफ की आवाज पर सब हैरानी से उसकी तरफ देखने लगे उसकी कोशिश थी कि वो अनन्या को अपने काबू में ले लेगी और दुरूफ पर काबू पा जाएगी लेकिन इससे पहले कि वो अनन्या तक पहुँशती एक तेज रोश्णी का जोका उसे अपने नस्दीक महसूस हुआ जिसने उसे उठा कर दूर फेंग दिया उसने देखा कि ध्रूफ ने उसकी तरफ अपना हाथ किया हुआ है और वो रोश्णी का जोका उसी के हाथ से निकल कर आ रहा था वहां मौजूद सब ये देखकर हैरान थे क्योंकि ऐसा कुछ महीने पहले तो कभी ने देखा था विकी आश्चर इसे बोला कमाल है ये क्या था अनन्या बड़ी शांती से मुस्कुराती हुई बोली तुम्हे क्या लगा ये जो भी है इसकी मामूली हरकतों से ये दुरूफ को हरा देगी रूप तब तक उठकर खड़ी हो गई थी और गुस्से में गुर्राती हुई दुरूफ की तरफ बढ़ने लगी थी लेकिन जितना वो दुरूफ के नस्दीक बढ़ने की कोशिश करती उसे लगता जैसे दुरूफ के साथ उसकी दूरी उतने ही बढ़ती जा रही थी और धीरे धीरे करके उसके पैर पीछे किसकते जा रहे थे वो बहुत कोशिश कर रही थी लेकिन वो एक इंच भी आगे नहीं बढ़ पा रही थी रूप ने बड़ी मुश्किल से करा आते हुए कहा बंद करो ये सब ध्रूफ वरना इसका अंजाम अच्छा नहीं होगा तुम्हे क्या लगता है अपनी पावर के सहारे तुम मुझसे जीत चाओगे तो ये तुम्हारी बहुत बड़ी भूल है इतना कहकर उसने अपने आखे बंद की जैसे वो अपने पूरे शरीर की उर्जा को इकत्रित कर रही हो और एकदम से अपना से रास्मान की तरफ करके अपने पैर को जमीन पर पटका और उच्छाल कर दिवार पर शिपकली की तरह चलती हुई चट पर जाकर खड़ी हो गई ये देखकर विकी तो डर के मारे बेहोशी होरे लगा था लेकिन अनन्या ने उसे बड़ी ही मुश्किल से संभाला विकी घपराते हुए बोला ये क्या चीज है रूप हस्ती होई बोली तुम लोगों को क्या लगा जरा सा मुझे कमजोर कर दिया तो मुझे पर काबू कर लोगे बहुत हुआ तुम लोगों को समझना समझाना मैंने तुम लोगों की मदद भी की तुम लोगों को समझाने की कोशिश भी की और ये तक कहा मैं तुम लोगों का बुरा नहीं चाहती बलकि मैं अभी तक तुम लोगों का बुरा नहीं चाहती थी लेकिन आज जो तुम लोगों ने हरकत की है उसके बाद मैं तुम लोगों को छोड़ूंगी नहीं इसके बाद रूप ने अपनी दोनों हथीलियों को फैलाया और अपनी आँखों को बंद करके कुछ बढ़बढाने लगी और जैसे जैसे वो बढ़बढा रही थी वैसे वैसे चारो तरफ शोर बढ़ता जाना था उन लोगों ने देखा चारो तरफ से चमगादरों का जोंड उन लोगों पर हमला करने के लिए तैयार था ये चमगादर सामाने से अलग है उनकी आँखे लाल बल्ब की तरह जल रही थी रूप ने जैसे अपने हाथ नीचे किये वो सारे चमगादर एक साथ उन लोगों पर तूट पड़े विकी चीकता हुआ बोला द्रोफ मेरी मदद करो तभी उन लोगों की नजर तारा पर पड़ गई जो अब तक रूप की शक्तियों की वजह से अपनी जगह पर जमी हुई थी द्रोफ तुरन तारा की नजदीक किया और उसके सिर पर हाथ रग कर हलका सा दब पहले यहां से भागो इन चमगादरों से बचने की कोशिश कर रहे थे दिलीप काका का घर छोटा सा था दो कमरे थे एक बड़ा आंगन था एक रस हुई उसमें भी एक कमरे में ताला लगा हुआ था और दूसरे कमरे में दिलीप काका लेटे हुए थे और ये लोग अभी जांगन में ही रूप के साथ लड़ने में लगे थे अंत में इनके पास दिलीप काका के कमरे में भाग कर जाने के लाव और कोई option नहीं था दोस्तो जल्दी एक साथ दिलीप काका के घर के कमरे में चलो और जाते के साथ और दर्वाजा बंद करेंगे Vicky ने कहा हम यहां से निकल जाते हैं वैसे भी इसको इसी बात की दिक्कत है कि हम यहां क्या कर रहे है यह बाद में सोचिंगे कि उसको क्या दिक्कत है लेकिन अभी तो अपनी जान बचा है ध्रूफ बोला नहीं Vicky, हम जहां जाएंगे चमगादर हमारे साथ जाएंगे और मैंने चाहता कि हमारी वज़े से बाकी लोगों को किसी तरीके का कोई नुकसान पहुचे बस एक पार मैं तुम लोगों को कमरे में सुरक्षित पहुचा दो उसके बाद मैं उसको देखता हूँ द्रूव सब को लेकर कमरे में जैसे ही पहुचा उनकी आँखे हैरानी से फटी की फटी रह गए उन्हेंने देखा दिलीपका का छट पटा रहे हैं और उनकी आँखे बड़ी हो गई हैं ऐसा लग रहा था जैसे वो बहुत तकलिफ में थे द्रूव और बाकी सब पर नजर पढ़ते ही उनकी आँखों में जिन्दगी की एक रोशनी नजर आई लेकिन वो कुछ बोली नहीं पा रहे थे तारा ने कहा ये क्या हो रहा है तभी द्रूव ने गौर किया दिलीपका का अपनी आखों की पुतलियों को अपनी दूसरी तरफ घुमा कर कुछ इशारा करने की कोशिश कर रहे थे द्रूव ने उस तरफ देखा तो उसे ध्यान आया कि दिलीपका का की गरदर में उसी तरफ वो जख्म था ध्रूव ने कहा अनर्थ हो गया दोस्तों जिसका डर था वही हुआ वो यही है विकी ने कहा वो तो हमें भी पता है कि रूप यही है ध्रूव ने कहा रूप नहीं वो करकशा वो यही है तारा ने हैरानी से कहा इसका मतलब रूप वो करकशा नहीं है तभी पीछे से रूप ने कहा नहीं यहीं तो मैं तुम लोगों से कह रही थी कि मैं वो नहीं हूँ और अगर तुम लोगों को मेरी बात पर अब भी यकीन नहीं है तो यह देखो इतना कहती हुई रूप ने अपने दोनों हाथों को ऐसे हिलाना शुरू किया जैसे वो कुछ टाइब कर रही हो असल में वो चारो तरफ कुछ फैलाने की कोशिश कर रही थी कोई माया फैला रहे थी हलकी हलकी धुन बनने लगी धुन में डरावना चेहरा नजर आया जो इनसानी हड़्डियों को डराने के लिए काफी था वो दिखने में मात्र हड्डियों का धाचा था जो दिलीप काका की गर्दन पर जुका था उसका चेहरा बिलकुल सफेद था ऐसा लग रहा था जैसे कि उसके पूरे चेहरे पर किसी सफेद चीज का लेप लगाया गया हो बिलकुल काली आंखे जिनमें पुतलियों का कोई नामों निशान ने था चेहरे पर नाक नहीं कान भी ने वो अजीब लग रही थी जैसे ही उसे अपनी आसपास लोगों का एहसास हुआ उसने अपनी गर्दन उठा कर सामने की तरफ देखा उसके होटों से टपकता खून और दांतों में लिप्टा हुआ दिलीपकाका के मांस का एक टुकड़ा जिससे सपच्ट लग रहा था कि उसने दिलीपकाका को खाने की प्रक्रिया शुरू कर दी थी शायद दिलीपकाका के शरीर का खून अब तक वो पी चुकी थी बड़ी ही घिनोनी अंदास्क भी चमड़े की टुकड़े को चबाती हुई अपने भयानक होटों से मुझगुरा कर इन लोगों की तरफ देख रही थी इसे देखकर तारा को उल्टी आने लगी दुरूब ने तुरन तारा को संभाला और बोला संभालो तारा तारा बोली ये होती है करकशा ये क्या है रूप बोली ये एक नरभख्षी अभिशाप है पिशाचों की तरह खून पिथी है इसलिए उन्हें पिशाच की श्रिणी में रखा जा सकता है और इनका नाम करकशा इसी लिए है क्योंकि इनकी वानी इतनी करकश है कि एक बार चीक कर ये सैख्डों लोगों को मार सकते है तारा ने कहा वो तो हम जानते हैं वो तो हमें ध्रुब ने बताया था तभी करकशा दिलीप काका के छाती पर पाउव रख कर कूथती हुई इन लोगों के सामने आकर खड़ी हो गई और बारी बारी से इन सब को देखने लगी और अचानक उसकी नज़र रूप पर जाकर अटग गई और रूप की तरफ अपने कदम बढ़ाने लगी ये देखकर सब एक तरफ हो गए और घबरा कर देखने लगे क्या किर हो क्या रहा है वो रूप की नस्दीक गई और उसकी गर्दन पर अपने उंगली से खुरशती हुई उसके कालों के पास जाकर कुछ फुस-फुसाने लगी रूप ने डरते हुए उसकी तरफ देखा और इससे पहले कि रूप कुछ कर पाती वो उसी तरीके से कूटती हुई खिड़की के बाहर चली गई रूप अभी भी उसी तरीके से गुस्से में बढ़बढाती हुई खड़ी थी वो दिलीब काका की तरफ बढ़ने लगी थी सबका ध्यान दिलीब काका की तरफ गया तारा लगभग रुआजी होकर बुली ये क्या हो क्या? हम इनने नहीं बचा पाए और ये सब कुछ तुम्हारी बज़े से हुआ है रूप अगर हमने समय पर इनके आसपास सुरक्षा गेरा बना दिया होता तो आज उनकी जान बच जाती तुम्हारी बज़े से एक इनसान की जान चली जाएगी तुम्हें शर्म नहीं आती रूप गुसे में तारा की तरफ अपने कदम बढ़ाती हुई बोली कि ये सब तुम लोगों की वज़े से हुआ है ये करकशा पाली के भीतर यहां आकर लोगों को अपना शिकार बनाने लगी है तुम सब इसके जिम्मेदार तुम लोग हो ये इल्जाम उनमें से किसी से भी बरदाश्ट नहीं हो रहा था अनन्या ने गुसे में कहा हम लोग जिम्मेदार हैं जरा हम भी तो सुने कि हम किस तरह से जिम्मेदार हैं